Om shanti. आज 19 नवंबर 2021 हम सुनेंगे प्रातो साकार हिंदी मुरली, आज का महावाक्य। आज बाबा इस महावाक्य में समझाते हैं, मीठे बच्चे, सर्विस के साथ साथ याद की यात्रा को भी कायम रखना है। इस रूहानी यात्रा में कभी ठंड नहीं होना। यह सर्विस हमें भाग्य दिलाते हैं, इसलिए सर्विस और याद भी हमें शक्तिशाली बनाते हैं। इसलिए याद और सर्विस दोनों का बैलेंस रखना चाहिए। सौन्नति भी चाहिए और सेवा भी चाहिए, कभी ठंडा नहीं होना। प्रश्न है, बच्चों की दिल अगर रूहानी सर्विस में नहीं लगती है तो उसका कारण क्या है? उत्तर, अगर रूहानी सर्विस में दिल न लगे तो जरूर देह अभिमान की ग्रहचारी है। चलते चलते देह अभिमान के कारण जब आपस में रूट पड़ते हैं तो सर्विस ही छोड़ देते हैं। एक दो की शकल देखते ही सर्विस के ख्याल उड़ जाते हैं। इसलिए बाबा कहते हैं, इस ग्रहचारी से संभाल रखो, किसी का कोई दोष नहीं। किसी को तुम क्यों अपने क्यों विरोधी क्यों मानते हो? तुम भी आए हो ये बाबा का यज्ञ संभालने के लिए, वो भी आए हैं बाबा का यज्ञ संभालने के लिए। तो ज्ञान और तो और भक्ति में क्या पार्थक्य रहा? इसलिए बाबा कहे ये ग्रहचारी है, ग्रहचारी को समझो, इससे आप संभाल करो। आज का गीत है, हमारी तीर्थ न्यारे हैं, हम धरती के सितारे हैं। Om shanti. इस गीत के लाइन ने बच्चों को खबरदार कर दिया। क्या कहा? बुद्धि में यह याद रखना है कि हम तीर्थ यात्रा पर हैं और हमारी यह यात्रा सबसे न्यारी है, भक्ति का जैसा नहीं। इस यात्रा को भूलो मत बच्चे, यात्रा पर ही सारा मदार है। और तो जिस्मानी यात्राएं पर जाकर फिर लौट आते हैं और जन्म जन्मांतर यात्रा करते ही आए, क्या फायदा हुआ तुम्हारा? हमारे तीर्थ तो वो नहीं है। अमरनाथ में जाकर फिर मृत्यु लोक में चले आना, कुछ दिन के लिए जाना, फिर घर लौट के आना, तुम्हारी वो यात्रा नहीं है बच्चे। और सब मनुष्यों की वो यात्रा ही है। तीर्थों पर जाकर चक्र लगाकर फिर आए, पतित बन जाता है। जैसे पहले था वैसे ही पहले जैसा जीवन बिताते रहते हैं, विकार में जाते रहते थे। किस्म किस्म की यात्राएं हैं ना। देवी के मंदिर भी अतः है। आज दिन भी कितना मंदिर बन रहा है, विकारों के साथ कितने यात्रा पर जाते हैं। तुम बच्चों ने तो प्रण किया, प्रण किया हुआ है निर्विकार रहने का है। जान जाए लेकिन हमारा पवित्रता ना जाए।
तो तुम निर्विकारियों को यह यात्रा है, ये घर बैठे बैठे निर्विकारी बाप जो एबार प्योर है Shiv Baba, उनको याद करना है। पानी के सागर को विकारी व निर्विकारी नहीं कहेंगे, उनका कोई क्षमता नहीं। ये पांच तत्व हैं और ना उनसे निकली हुई गंगा ही निर्विकारी बनाएंगे। तो बाबा समझाते हैं जैसे पानी का तत्व उसका भी क्षमता नहीं और गंगा का भी कोई क्षमता नहीं है, वो तो प्राकृतिक दान है। मनुष्य मात्र इतने तो पतित बन पड़े हैं, कुछ भी समझते नहीं हैं। वो जिस्मानी यात्राएं हैं, अल्पकाल क्षणभंगुर की यात्राएं, यो यात्रा बड़ी है। तुम बच्चों को उठते बैठते यात्रा का ख्याल रखना चाहिए। मैं आत्मा हूँ, मैं परम धाम का निवासी हूँ। यात्रा पर जाते हैं तो धंधाधरी, तो गृहस्थ व्यवहार आदि सब कुछ भूलना होता है। तो अमरनाथ की जाए, अमरनाथ की जाए, ये पुकारते पुकारते यात्रा करते जाते हैं, बस ऐसे कहते जाते हैं। मास दो मास तीर्थ यात्रा कर फिर आकर गांध में पड़ते हैं, फिर जाते हैं गंगा में स्नान करने के लिए। तो उनको ये पता ही नहीं कि हम रोज पतित होते हैं। गंगा जमुना पर रहने वाले भी रोज पतित होते हैं। रोज गंगा पर जाकर तो स्नान करते हैं। एक तो नियम होता है, दूसरे फिर बड़े दिनों पर जाते हैं तो समझते हैं कि गंगा पतित पावनी है, तो रोज नहाते हैं। बड़े दिन को चुन लिया है, लोग भी जाते हैं, हम भी जाए, तो इससे क्या फायदा। बाबा कहते हैं तो ये ज्ञान को तो अच्छा रीति समझना चाहिए। ऐसे तो नहीं खास उस दिन पर गंगा पावन बनाने वाली बन जाती है, फिर नहीं रहती। तो जिस दिन मेला लगता है उस दिन वो पतित पावनी बन जाता है, नहीं ना, वो तो है ही है। सतयुग में भी है, तो त्रेता में भी है, द्वापर में भी था, अभी भी है। रोज भी जाते हैं स्नान करने के लिए, मेले पर भी खास दिन जाते हैं, तो इसका कोई अर्थ तो नहीं। गंगा जमुना चीज तो वही है, वही है, पहले से है, अभी भी है। उसमें मुर्दे भी डाल देते हैं। तो बाबा समझाते हैं तो देखो मनुष्यों का बुद्धि क्या भ्रष्ट हो गई है, मुर्दे को भी ये नदी में डाल देते हैं। अभी तुम बच्चों को रूहानी यात्रा पर रहना, बस अब हम तो जाते हैं घर, ये रूहानी यात्रा है, हम परम धाम का निवासी, तो घर से आए, अभी हमें घर जाना है। तो इसमें गंगा स्नान करने व शास्त्र पढ़ने की कोई बात नहीं। तो बाप आते भी एक ही बार है, जब समय हुआ बच्चों को वापस लेने के लिए। सारी दुनिया भी पतित से पावन एक ही बार बनती है। तो ये भी जानते हैं सतयुग है नई दुनिया, कलयुग है पुराना पुराने दुनिया।
बाप को आना है जरूर ये दुनिया को पतित से पावन बनाने के लिए, नई दुनिया की स्थापना और पुरानी दुनिया का विनाश कराने, तो यो उनका ही काम है और कोई मनुष्य का, साधु संतों का नहीं। परंतु माया ने ऐसी तम प्रधान बुद्धि बना दिया जो कुछ समझते नहीं। तो शास्त्र पाठ करते हैं, गुरु गोसाई का पास जाते हैं, भक्ति करते हैं, तो अंदर में कोई तो जाते नहीं, अंदर का कोई भाव समझते नहीं। प्रदर्शनी में कितने ढेर बड़े आदमी जाते हैं, तो सन्यासी भी आएंगे फिर भी समझेंगे तो कोटू में कोई। बाबा समझाते हैं, तुम लाखों करोड़ को समझाते हो तो तब कोई बिरला आता है, कोठों में कोई, कोई में भी कोई, तुमको तो समझाना होगा। आखिर तुम्हारी यो समझानी और चित्र आदि सब अकबर में पड़ेंगे। बाबा के इतना तो लक्ष्य रख करके तुम बाबा का ये रूहानी सर्विस करते रहो। श्री भी तो अकबर में पड़ेगी, बाबा का एक एक चित्र गोला भी अकबर में पड़ेगा। कहेंगे यो तो भारत के लिए ही, और धर्म वाले कहाँ जाएंगे? तो लोग प्रश्न पूछेंगे। कायामत का समय भी गया हुआ है। कायामत अर्थात वापिस जाने का, पुरानी दुनिया का विनाश, नई दुनिया की स्थापना होगी, तो जरूर सब वापिस जाएंगे ना, सबका विनाश होना है। बाबा बहुत बहुत बाबा सीरियस होकर के बाबा बच्चों को समझाते हैं, सबको, सबका यहाँ मृत्यु होगा, शरीर इस धरती पर मिट जाएंगे, आत्मा को लेकर के मैं घर चला जाऊंगा। नई दुनिया स्थापन हो रही है, सतयुग आने वाला है। ये बातें कोई नहीं जानते सिवाय तुम बच्चों के। तुम जानते हो बच्चे, नरकवासियों का विनाश, स्वर्गवासियों की स्थापना हो रही है। कल्प कल्प ऐसा ही होता है। अभी जो थोड़ा बहुत टाइम है इसमें भी बहुतों को समझाने मिलती जाएगी। बाबा कहते हैं तो अभी थोड़ा टाइम है, उधर थोड़ा टाइम में बहुत आमदनी होने वाला है, बहुत बाबा का बच्चा बनने वाला है, बहुत आने वाले हैं, मेले होते रहेंगे, प्रदर्शनियाँ होते रहेंगे, सब तरफ से लिखते रहते हैं। तो हम मेला करें, प्रदर्शनी करें तो ये धुन लग जाएगा, परंतु साथ साथ अपनी याद की यात्रा भी भूलना नहीं चाहिए। दोनों का बैलेंस रखना चाहिए। जितना हम सेवा करें इतना हमें योग भी करना चाहिए, नहीं तो हम, हम्म, तो क्या होगा, एक कमी होने के कारण हम बाबा से डिटैच हो जाएंगे। बच्चे बिल्कुल ही ठंडे चल रहे हैं, यात्रा ऐसे करते हैं जैसे बुरे लोग, तो जैसे ताकत ही नहीं, कुछ खाया ही नहीं है, तो बाबा का कितना ख्याल चलता रहता है। तो ख्याल करते करते नींद ही फिट जाती है। बाबा रात में सोते बहुत कम थे। तो विचार सागर मंथन तो सबको करना चाहिए ना। बच्चे जानते हैं हमको बेहद का बाप पढ़ाते हैं, तो बच्चों को कितना अपार खुशी होनी चाहिए। इस पढ़ाई से हम विश्व के मालिक बनते हैं। कोई कोई की तो चलन ऐसी है जैसे ककरे है। बाबा समझाते हैं जैसे ककरा का धर्म क्या है, जो खुद भी थोड़ा थोड़ा करके आगे जाते हैं और कोई आगे जाने के लिए जाते हैं उसको खींच के तो अपना और ले आते हैं। तो ककरे को बाप देवता बनाते हैं। देखो ऐसा संस्कार वाला बच्चा को बाबा देवता बनाते हैं, कांटों को फूल बनाते हैं, पतितों को पावन बनाते हैं। फिर भी चलन मुश्किल किसकी सुधारती है। बाबा परिवर्तन करते, माया तो ये परिवर्तन किया हुआ बच्चों को तो फिर से पहले जैसा बना देती है। इस सीरी के चित्रों में बड़ी अच्छी नॉलेज है, परंतु बच्चे इतना काम नहीं करते, यात्रा ही नहीं करते। बाप को याद करे तो बुद्धि का ताला भी खोल जाए, गोल्डन बुद्धि बनती जाए। तुम बच्चों को पारस बुद्धि होनी चाहिए, बहुतों का कल्याण करना चाहिए। एक एक बात को बाबा कहते हैं, लाखों लाखों रुपया का है, वैल्यूएबल है, ये रूहानी नॉलेज है। तुम सतप्रधान से अब तम प्रधान बने हो, फिर तुम्हें सतप्रधान बनना है, पहले जैसा तुम्हें बनना है। बाप कहते हैं मुझे याद करो। कृष्ण को भगवान नहीं कहा जा सकता, उनको तो कहते हैं सांबरा साम। वो वो गोरा भी था, वो सांबरा भी बन गया। बाबा ने सांबरा की आत्मा को बेट फिर समझाया है, फिर गोरे बनाने के लिए बाबा ने ये तो रूहानी नॉलेज सुनाया कृष्ण की आत्मा को पहले जन्म में। ये आत्मा जानती है कि बाबा हमको विश्व के मालिक बनाते हैं, तो खुशी में कितना दिमाग भरपूर होना चाहिए। खुशी जैसा खुराक नहीं, इसमें घमंड की कोई बात नहीं। बाप कितना निरहंकारी है, देखो बुद्धि में कितना खुशी रहती है। कल हम हीरे जवाहरातों के महल बनाएंगे, खुशी है ना। तो हम अभी देवी देवता बनेंगे, ये भी खुशी है ना। तो नई दुनिया में राजधानी चलाएंगे, ये भी खुशी का बात है। तो ये तो बिल्कुल पतित दुनिया है, इस दुनिया के मनुष्य तो कोई काम के नहीं रहे, कुछ नहीं जानते। यो भी दिखाना चाहिए हीरे जैसा जीवन था, जीवन था, अभी करी तुल्य बन गया। फिर वही फिर चौरासी जन्म लेकर करी मिसल बन जाते। यो श्री का चित्र नंबर वन है। फिर दूसरे नंबर में है त्रिमूर्ति का चित्र, ब्रह्मा विष्णु शंकर, ऊपर में शिव बाबा, शिव बाबा आकर के तीन देवताओं को रचना करते हैं। तुम कहते हो निकट भविष्य में श्रेष्ठाचारी भारत बन जाएगा, बन जाएगा। श्रेष्ठाचारी दुनिया में बहुत थोड़े मनुष्य होंगे। अभी कितने ढेर मनुष्य है, साढ़े आठ सौ करोड़ से भी ज्यादा। महाभारत लड़ाई भी सामने खड़ी है। तो सब आत्माएं मच्छर सदृश जाएगी, तो आग भड़क रही है। देखो ये नजारा भी बाबा कहते हैं, जितने जितना कोशिश करते हैं सुधारने की उतना ही बिगड़ जाते हैं। यह दुनिया का हल हकीकत ऐसा हो गया है। तो बाप बच्चों को राजयोग सिखला रहा है, बच्चों को कितना नशा चढ़ाता है। कोई कोई तो यहाँ से बाहर निकले सारा ज्ञान उड़ जाता है, सोडा वाटर बन जाता है। तो स्मृति कुछ भी रहती नहीं। नहीं तो, तो शौक होना चाहिए ना कि सर्विस करे, बाबा का ये मैसेज सबको घर घर में जाकर के दिया करे। तो बाप भी गुण देख सर्विस पर तो भेजेंगे ना। तो इसीलिए हमें तो शो करना चाहिए, हमारा अंदर जितना भी संस्कार है वो बाहर निकलना चाहिए, बाबा का सर्विस में लगाना चाहिए। तो बाबा हमारा गुण दे करके हमें इस साइड में भेजेंगे, नहीं तो उस साइड में भेजेंगे। तो इसमें बड़ी हर्षित रहेंगे, हर्षित रहना चाहिए। सर्विस में खुशी का पारा चढ़ेगा, सर्विस करो तो खुशी का पारा चढ़ेगा। सर्विस ही तो अगले जन्म में हमें भाग्य दिलाएगा। अच्छे अच्छे पुराने बच्चे आपस में रूठ पड़ते हैं, थोड़ी थोड़ी बात में, छोटी छोटी बात में। ऐसे थोड़ी ही इन बातों के कारण तुमको सर्विस नहीं करनी। देखो किसका सर्विस तुम कर रहे हो और किसके प्रति तुम नाराज हो। सर्विस तो खुशी से करनी चाहिए ना। जिसके साथ बनती नहीं उनकी शक्ल देखने से ही सर्विस का ख्याल उड़ जाता है। तो बाबा कितना प्रैक्टिकल बात बताते हैं, सर्विस में दिल नहीं लगती है तो किनारा कर लेते हैं, मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगी। फिर तो ज्ञानी और अज्ञानी में कोई फर्क तो नहीं रहा ना। देह अभिमान की ग्रहचारी आकर बैठती है। बाबा के इसका मूल कारण है देह अभिमान का ग्रहचारी। यह है पहला नंबर की बीमारी। बाबा कहते बच्चे देही अभिमानी बनो। आत्मा ही सब कुछ करती है ना, आत्मा सब कुछ करती है, आत्मा देखती है, सुनती है, हैं? तो आत्मा ही विकार और निर्विकारी बनती। स्वर्ग में निर्विकारी थी, रावण राज्य में आत्मा ही विकारी बनी है। यह भी ड्रामा ऐसा बना हुआ है, इसीलिए पुकारते हैं पतित पावन, हे पतित पावन आओ। जो निर्विकारी थे वही पतित विकारी बने हैं। यह किसको भी बुद्धि में नहीं कि हम ही निर्विकारी थे, अब विकारी बने हैं। हम आत्मा मूल वतन की रहने वाली हैं, वहां तो हम आत्मा निर्विकारी होंगे। यहाँ शरीर में आकर पाठ बजाते बजाते विकारी बने हैं। यो बाप बैठ समझाते हैं, आत्मा शांति धाम से आती है तो जरूर पवित्र ही होगी, फिर अपवित्र बनी है। परंतु दुनिया में नौ लाख होते हैं, नई दुनिया में, पवित्र दुनिया में नौ लाख होगा। अभी देखो कितना करोड़ आत्मा है, फिर इतनी सब आत्माएं कहाँ से आई? तो जरूर शांति धाम से आई होगी। तो वो है पीसफुल इनकॉर्पोरियल वर्ल्ड, निराकारी दुनिया। तो बाबा समझाते हैं वह सब आत्माएं पवित्र रहती हैं, फिर पाठ बजाते बजाते सतो रजो तमो में आती हैं। पावन से पतित होना है, फिर बाप आकर सबको पतित से पावन बनाएंगे। यह ड्रामा चलता ही रहता है। तो ये कल्प कल्प ये ड्रामा चलता ही रहेगा। ड्रामा के आदि मध्य अंत का राज बाप के सिवाय और कोई बतला ना सके। उस बाप को कोई जानती ही नहीं। ऋषि मुनि भी नेति नेति कह गए ना, हम भगवान को और उनकी रचना को नहीं जानते हैं। फिर कहते हैं तो गॉड फादर इज नॉलेजफुल, उनका पास सब कुछ है। तो वो परमात्मा सर्व आत्माओं का बाप बीज रूप है। तो वो है आत्माओं का बीज रूप।
और यह प्रजापिता ब्रह्मा दोनों का कंबाइंड बाप दादा मनुष्य सृष्टि का बीज रूप Shiv Baba, वो निराकारी बाप इसमें प्रवेश कर मनुष्य को समझाते रहते मनुष्य द्वारा। बाबा कहते ब्रह्मा भी मनुष्य है, उनको मनुष्य सृष्टि का बीज रूप नहीं कहेंगे, वो तो Shiv Baba है। तो वो है आत्माओं का पिता और यह ब्रह्मा है मनुष्य सृष्टि का प्रजापिता। ये सूक्ष्म बातों को हमें सब समझना चाहिए। ये दोनों को बाबा कंबाइंड रूप में हमें समझाते हैं बाप दादा, जिस द्वारा बापा कर ज्ञान देते हैं। शरीर अलग आत्मा अलग है ना, मन बुद्धि चित्त आत्मा में है। बाबा कहते आत्मा सच्चिदानंद, आत्मा आकर शरीर में प्रवेश करती है पाठ बजाने के लिए। तुम जानते हो कोई शरीर छोड़ते हैं तो जाकर दूसरा पाठ बजाएंगे, इसमें रोने से क्या होगा? तो गया सो गया, फिर तोरी ही जाकर आकर हमारा मामा चाचा बनेगा। ये तो माया है। बाबा कहते हैं ये तो थोड़ी समय के लिए रिश्ता है और आगे के लिए और, और पार्ट बजाएंगे, रोने से तो कोई फायदा नहीं। तुम्हारी मम्मा गई, ड्रामा अनुसार पार्ट बजा रही है, बहुत सुंदर पार्ट बजा रही है। तो ऐसे बहुत जाते हैं, कोई कहा जाए जन्म लेते हैं, कोई कहा जाकर जन्म लेते हैं। यह समझ में आता है जैसा जैसा आज्ञाकारी बच्चा होगा उतना जरूर अच्छे घर में जन्म लिया होगा। यहाँ के आएंगे ही अच्छे घर में। बाबा कहते अगर ज्ञान लेकर के कोई शरीर छोड़ देते वो अच्छा घर में जाएंगे। नंबर बार तो होते हैं ना, तो कोई अच्छा ज्ञान लेते हैं तो अच्छा अच्छा घर में, घर में जाते हैं। जैसा जो कर्म करते हैं ऐसा ही उनको फल मिलता है। ऐसे घर में जाते हैं। पिछाड़ी में तुम जाकर राजाई घर में जन्म लेंगे। कौन राजाओं के पास जाएंगे वो खुद समझ सकते हो ना, कौन सा कर्म मैं करता हो। फिर भी दैवी संस्कार तो ले जाते हैं ना। इसमें बड़ी विशाल बुद्धि से विचार सागर मंथन करना होता है। बाप ज्ञान का सागर है तो बच्चों को भी ज्ञान का सागर बनना है। बाप अपना जैसा अपना समान बनाते हैं, नंबर बार तो होती ही है। तो समझा जाता है आगे चल उन्नति होती जाएगी। हो सकता है तो जो आज काम नहीं कर सकते वो कल बहुत से दिखे चले जाएंगे। बाबा कहते हैं लास्ट सो फास्ट, ये जैसा संभव है तो ये सेवाओं के लिए भी ये संभव हो सकता है। ग्रहचारी उतर जाएगा, कोई पर राहु की ग्रहचारी बैठती है तो गटर में गिर पड़ते हैं, तो हार्ट गुड ही टूट जाते हैं। बेहद के बाप से प्रतिज्ञा कर फिर गिरते हैं तो धर्मराज द्वारा सजाई भी बहुत मिलती है। तो इससे अपने को संभाल रखना, ये बेहद का बाप बेहद का धर्मराज है। तो फिर बेहद की सजा मिलती है। कोई बात में तो आनाकानी करेंगे या उल्टा काम करेंगे तो सजा जरूर खाएंगे। तो समझते नहीं कि हम भगवान की अवज्ञा करते हैं, ये एक प्रकार का ये महान अवज्ञा है। इतनी सब बातें बाबा समझाते रहते हैं। श्रीमत पर चलो, सर्विस में मददगार बनो, योग की यात्रा पर रहो। चित्र पर समझाने की प्रैक्टिस करेंगे तो आदत पड़ जाएगी, नहीं तो ऊंच पद कैसे मिलेगा। अज्ञान काल में कोई का बच्चा बड़ा सपूत होता है तो कोई तो बड़े कपूत भी होते हैं। तो बाप क्या करते हैं, घर से कोई किसी को निकाल देते हैं। यह भी कोई कोई को कोई तो झट बाबा का काम कर दिखाती है, सुरट बच्चा बन जाता है। तो बच्चों को सर्विस बेहद की करनी है, बेहद की आत्माओं का कल्याण करना है। बाबा कहते अभी तो चांस मिला हुआ है, अभी तो हम ये कर्म करेंगे ही। तो पैगाम देना है, मन मना भवो, बाप को याद करने से तुम्हारी बुद्धि तम प्रधान से शत प्रधान बन जाएगी। अभी है कलयुगी तम प्रधान दुनिया की समाप्त का समय, एंड का समय। अब तुम्हें सत प्रधान बनना है। आत्माओं को भी वह नंबरवार दुनिया है ना, जो फिर नंबर वार आत्मा पाठ बजाती है, तो आएंगे भी नंबर वार ड्रामा अनुसार। अभी सब आत्माएं रावण राज्य में दुखी है, सो भी समझते थोड़ी ही है। किसी को पतित कहो तो बिगड़ जाएंगे, अगर किसको कहो दो तो तुम पतित, तो क्या करेंगे, नाराज हो जाएंगे। बाप समझाते हैं यह है ही विशेष वर्ल्ड, नरक दुनिया। बाबा कहते हैं तुम अपना राज्य भाग्य ले लेंगे, बाकी सब विनाश हो वापिस चले जाने वाले हैं। यो तो गाया हुआ है महाभारत लड़ाई लगनी है, जिसमें सब धर्म खलास हो, बाकी एक धर्म रहेगा। तो यह लड़ाई के बाद स्वर्ग की द्वार खुलने हैं। कितने अच्छी रीति बच्चों को समझाते हैं, आगे चल तुम्हारी बातें सुनेंगे, सुनते रहेंगे और आते जाएंगे। सूर्यवंशी चंद्रवंशी जो पतित बन गई हैं वही आकर के नंबर, नंबर बार अपना वर्षा लेंगे, प्रजा तो ढेर बनेगी। अच्छा, मीठी मीठी मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को भी याद प्यार गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर वन, भगवान की आज्ञाओं की अवज्ञा कभी नहीं करनी है। बेहद सेवा में सपूत बच्चा बन मददगार बनना है, ये हम कर सकते हैं। नंबर दो, ज्ञान धन की गुप्त खुशी से बुद्धि को भरपूर रखना है, आपस में कभी भी रूठना नहीं। मैं आया हूँ भगवान की सेवा करने, किसी व्यक्ति को किसी मनुष्य को नहीं देखना। वरदान है सर्व संपत्तियों की, सर्वशक्तियों की संपत्ति से संपन्न बन दाता बनने वाले विधाता वरदाता भव। इस समय ये बहुत नाजुक समय चल रहा है। बाबा कहते ये वरदान हमें बहुत काम में आने वाला है। जो बच्चे सर्वशक्तियों के संपत्तिवान हैं वही संपन्न और संपूर्ण स्थिति के समीपता का अनुभव करते हैं। तो उनमें कोई भी भक्तपन के व भिखारीपन के संस्कार इमर्ज नहीं होते। बाप की मदद चाहिए, आशीर्वाद चाहिए, सहयोग चाहिए, शक्ति चाहिए, यो चाहिए शब्द दाता विधाता तो वरदाता बच्चों के आगे शोभता नहीं है। वे तो विश्व की हर आत्मा को कुछ ना कुछ तो दान व वरदान देने वाले होते हैं। तो आज का स्लोगन है, हर आत्मा को कोई ना कोई प्राप्ति कराने वाले तो वचन ही सत वचन है। बाबा का ये जो ज्ञान जो हम बहुतों को सुना रहा है, तो ये हम सत वचन सुना रहा है और लोगों का उन्नति हो रहा है। तो आज का समान है, मैं वरदाता आत्मा हूँ।